नमस्कार दोस्तों, excel pharma के homeopathy as it is channel में मैं dr. अनुकांत आप सबका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम इस monsoon के मौसम में चल रही एक कॉमन प्रॉब्लम को डिस्कस करेंगे, वो है मलेरिया। अब जब हर जगह बारिश पड़ रही है, हम लोग एंजॉय कर रहे हैं, लेकिन ये पानी जब इकट्ठा हो जाएगा और धूप निकलेगी तो शायद हम अपने अपने कामों में लग जाएंगे और उन छोटी छोटी जगहों को भूल जाएंगे जहां पे ये पानी इकट्ठा हो गया है और इकट्ठा होके ये डिफरेंट ऑर्गेनिजम्स, मक्खी मच्छर, तरह तरह की बीमारियों के लिए ब्रीडिंग की जगह बन गया है। ये जो पानी इकट्ठा हुआ है इसको साफ करना हमारी जिम्मेवारी बनती है और अगर बाय चांस हम इस जिम्मेदारी को भूल जाते हैं तो हमें सबसे पहले सामना करना पड़ेगा मलेरिया का। मलेरिया anopheles mosquito से होता है, जो कि खड़े हुए पानी में ज़्यादातर ब्रीड करता है। इस मलेरिया के कॉमन सिम्टम्स जो हैं वो है हाई फीवर, शरीर में दर्दें, बहुत सारा पसीना आना, एकदम ठंड लगना, साथ में headache रहना या फिर बाद में बहुत weakness आ जाना। ये मलेरिया की डिफरेंट स्टेजेस हैं और डिफरेंट सिम्टम्स हैं। इन सिम्टम्स को ठीक करने के लिए अगर आप किसी और सिस्टम ऑफ मेडिसिन में जाते हैं तो आपको हफ्ते से 10 दिन लगेंगे, लेकिन उसके बाद भी स्लाइट headache और weakness आपकी परसिस्ट करेगी। लेकिन अगर आप homeopathy में इसका treatment करवाते हैं तो आपको जल्दी से जल्दी आराम मिलेगा और बाद के साइड इफेक्ट्स भी नहीं रहेंगे। जैसे कि लोगों में देखने को आया है आमतौर पे एनीमिया और headache और weakness ये बाद में रह जाती है। तो दोस्तों, अगर आपको लगता है आपको मलेरिया है, अपने नियर बाय हेल्थ सेंटर में जाके उसका टेस्ट करवाएं और अपने नियर बाय homeopathic doctor को कंसल्ट करें या हमारे ऑनलाइन या ऑफलाइन होम्योपैथिक क्लिनिक्स में आएं ताकि हम आपको आपके मलेरिया से छुटकारा दिलवा सकें। इस मलेरिया के लिए मैं आपको कुछ होम्योपैथिक सजेशंस देना चाहूँगा जिसमें कि आपको ये लगेगा कि भी homeopathy में इसका एक कारगर treatment है। जैसे सबसे पहले हमें ठंड लगी, शिवरिंग हुई, उस शिवरिंग के लिए कॉमन मेडिसिन्स में homeopathy में है chininum sulph and Nux vomica, जो कि इस शिवरिंग स्टेज को खत्म कर आपकी मदद कर सकती है। शिवरिंग के बाद आएगी हीट स्टेज, कि हमें बहुत बुखार चढ़ गया, शरीर से सेक निकल रहा है। उस स्टेज में आर्सेनिक एल्बम, Cinchona, ये दवाएं काम कर सकते हैं। इसके बाद आ जाती है आपकी स्वेट स्टेज, जबकि आपको पसीना आएगा और इस पसीने के साथ आपका बुखार टूटेगा, लेकिन इस पसीने में आपको शरीर में दर्दें भी रहेंगी। तो ये स्वेट स्टेज के लिए बोलिटस या फिर यूपेटोरियम पर्फ, ये मेडिसिन्स आपके लिए कारगर हो सकती हैं। इस बुखार टूटने के बाद जो आपको कमजोरी आएगी, जबकि आपको ये लगेगा काम करना है लेकिन उठने का मन नहीं होगा, तब आपको काम देगी gelsemium और फेरमफॉस, या फिर Calcarea phos, kali phos भी आपको काम में लाई जा सकती हैं। इसके बाद मलेरिया अगर आपको है, आपको headache की प्रॉब्लम रहेगी, तो उस headache से निजात पाने के लिए आपको नेट्रम्यूर या Pulsatilla according to symptoms helpful हो सकती हैं। और मलेरिया के बाद जो weakness आएगी, उस weakness को दूर करने के लिए एलेस्टोनिया, Cinchona, gelsemium, ये मेडिसिन्स आपके लिए बहुत लाभदायक हो सकती हैं। तो दोस्तों, homeopathy में मलेरिया का एक अच्छा इलाज है, एक कारगर इलाज है, जो कि बिना साइड इफेक्ट्स, बिना weakness, बिना किसी एनीमिया के आपको तुरंत ठीक करता है और आपको आपके काम के लिए तैयार करता है। दोस्तों, इस मानसून सीजन मलेरिया से लड़ें, homeopathy की मदद से इसको ख़त्म करें और अपने मानसून को एंजॉय करें। इसमें हम आपकी मदद अपने ऑफलाइन और ऑनलाइन क्लिनिक से कर सकते हैं। आप हमें कंसल्ट करें, हम आपको आपकी इंडिविजुअल मेडिसिन बताएंगे आपके सिम्टम्स को नोट करके, ताकि आप पहली डोज से ही अपने आप में इम्प्रूवमेंट महसूस करें और जल्दी से ठीक होकर मानसून को एंजॉय करें। नमस्कार, धन्यवाद।